सहडोल के एक सरकारी स्कूल में चौकाने वाला मामला प्रार्थना के दौरान छात्र हो रहे बेहोस जाड़ फुक कराई जा रही नमस्कार मैं हूँ अनपा मनूप आप देख रहे हैं दख़वरदार नूज सहडोल जिले के एक सरकारी स्कूल से चौकाने बाला मामला सामने आया है जहां प्रार्थना के दौरान छात्र एक-एक करके बेहोस होने लगते हैं छात्रों को होस मिलाने के लिए जाड़ फुक कराई जाती है जिसके बाद छात्र होस में आ जाते हैं यह पूरा मामला जिले के बुढ़ार विकासखंड की छुटकी टोलाई स्कूल का है जहां छात्र जैसे ही प्रार्थना की कतार में खड़े होते हैं उधर प्रार्थना सुरू होती है वैसे ही छात्र एक एक करके जमीन पर गिरने लगते हैं यह सब देख आसपास के छात्र छ हेड़ मास्टर का कहना है कि ऐसा मामला कभी कभी सामने आता है लेकिन अब आए दिन ऐसे मामले सामने आ रहे हैं, वहें खंड सिक्छा धिकारी ने बताया कि यह पहला मामला नहीं है, इसके पहले भी विकास खंड के बिल्टु किरूरी स्कूल के सामने जहां इस्टुडेंट क्लास रूम और प्रार्षना में बेहोस हो जाते थे लेकिन यह कोई जादू टोना नहीं बलके बीमारी है जिसका इलाज कराने की जरूरत है मामले को लेकर के आए जानते हैं इस्कूल के हेड मास्टर और ब आए उनकों चकार आरे इस संदर्ब में अभी मैं वहां के हेड माजटर से और वहां के संकुर प्राचार से बात करता हूं, क्योंकि ये बात मेरे संग्यान में अभी आपके माध्यम से आई है, तो इसका हम पता कराते हैं, पिछले बर्स इसी प्रकार की कुछ घटना बिल्टुकरी स्कूल में मैंने देखी थी, वहा माँ के लोग प्रया, जादू टोना और अंद्विश्वास में लोग विश्वास करते हैं, तो ऐसी कोई बात होती नहीं है, डोल से हमारे रिपोर्टर जूगल कि सोर मिस्रा की रिपोर्ट बने रहें दख़बरदार्यों के साथ, वास्तु परामर्ज तक हम आपके सपने क साकार करते हैं, वास्तु कलाव, वास्तु और हुनर इतने बढ़ियां, दिये गए नमबर पर कॉल करें और अपने घर के डिजाइन को चमकाएं झाल अच्षडिक क्यों है